Hello friends, welcome back to my channel Dream Cake Bakery. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम बना रहे हैं बहुत ही छोटू सा chocolate cake जो मैंने बनाया था father's day के दिन। और इस cake की आइसिंग कैसे करते हैं फ्रेंड्स, मैंने मदर्स डे के दिन जो cake बनाया था ना, सेम वैसा ही cake है ये, छोटू सा chocolate bento cake है। आज बस हम इसकी डिज़ाइन थोड़ी सी अलग करने वाले हैं। bento cake मैंने दो तीन बनाए थे father's day के दिन, सभी की मैं जो भी मैंने आइसिंग की थी वो मैं आपके साथ धीरे धीरे शेयर करूंगी। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि तब भी मैं वीडियो डालूँ आपको मिल जाए। तो ये देखिए, हमने chocolate क्रीम से इसकी अच्छे से हम आइसिंग कर लेंगे। दो ही लेयर कट करेंगे इसमें। आप चाहे तो मदर्स डे वाला cake देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या आपको ऊपर आई बटन पे भी मिल जाएगा। आइसिंग बहुत ही हम क्लीन करेंगे क्योंकि हमें इसे बटर पेपर पे रखना होता है फ्रेंड्स। इसके लिए आप कोई भी bento box यूज़ कर सकते हैं, फाइव इंच का, सिक्स इंच का। इसके लिए मैंने टिन लिया था फोर इंच का। फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो फोर इंच का टिन लिया था मैंने और उसकी दो लेयर ही कट करी है मैंने। chocolate क्रीम से अच्छे से मैंने उसकी आइसिंग कर ली और ये देखिए फाइनल फिनिशिंग भी हम दे देंगे। ये मेरे नूर का कोम्ब है, ये मुझे बहुत ही पसंद है फ्रेंड्स। इससे इतना अच्छा मतलब लेयर वो दिखते हैं ना डिज़ाइन, तो अगर आपको मिल सकता है तो आप बाय कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिखता है। और देखिए इसे मैंने मेज़र कर लिया है, दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्राम, दो सौ से ढाई सौ ग्राम के बीच में हमारा bento cake जाता है। लेकिन ये मैंने इसमें बहुत ही कम क्रीम यूज़ की है फ्रेंड्स। और ये देखिए इतना क्यूट लगते हैं ना ये छोटे छोटे से बॉक्स। और मैंने जो है father's day के लाइट चली गई थी, बहुत इशू हो रहा था उस दिन, तो ये देखिए मैंने ये बना दिया था डिज़ाइन। इसके लिए मैंने थर्टी फोर्टी सिक्स नंबर का नोज़ल यूज़ किया है। father's day को मैंने बीच में फॉन्डेंट से लिखा था। और ये कलर कैसे मैंने बनाया है अगर आपको ये जानना है तो फटाफट से कमेंट करके मुझे बोलिए, मैं इसका फटाक से आपके लिए रील बना के अपलोड करूंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.